अगर आपको system restore के वारे में नहीं पता है तो मैंने इसके उपर पहले से अलड़ी एक वीडियो बना चुका हूँ आप उसको देख लीजिए का मैं आई बेटर में आपको उसको लिंक दे दूँगा आज बताने वाला हूँ कि system restore किस तरह से आप कर सकते हैं मैं आपको window 7 में बताने वाला हूँ अगर आपके बास कोई भी बर्जन हो चाहिए window 7 हो या 10 हो आप उसमें भी इसी तरह से कर सकते हैं कि इसके लिए दूस्तो सबसे पहले आपको अपना control panel open करना है इसके लिए आप स्टार्ट बार में जाएंगे जैसे हम window बोलते हैं और यहाँ पर आपको control panel का option मिल जाएगा अगर यहां पर option नहीं मिलता है तो यहां पर site में आपको control panel का option मिल जाएगा अगर यहां पर भी नहीं मिलता है तो दुस्तो आपको search वार में जाना है और यहां पर आपको control panel type कर देना है जैसे दुस्तो control panel type करेंगे तो आपके सामने control panel का जो option आजागा इस पर आपको click कर देना है इस पर click करने के बाद आपके सामने इस तरह का interface देखने को मिल जाएगा यहाँ पर दुस्तो आपको एक छोटा सा option दिखाई देगा जहाँ पर आप click करके यहाँ से large icon को set कर लीजिएगा इसके बाद यहाँ से आपको system में जा लिजाना है system पर जैसे आप click करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का आपका system है उसका interface दिखाई देगा जहाँ पर आपको left में system protection का एक option मिलेगा इस पर click कर देना है इस पर click करने के बाद दुस्तों आपके सामने एक चोटा सा pop-up window open होगा इसमें आपको system protection पर click कर देना है और यहाँ से दुस्तों आपको यहाँ पर create पर click कर देना है जैसे create पर click करेंगे आपको अपने एक restore point बनाना पड़ेगा यहाँ पर लिखा हुआ है create restore point यहाँ पर restore point बनाने से यह होता है कि अगर आपका जो system है वो restore के बाद सभी से बर्क नहीं करता है तो जो आप restore point बनाएंगे इस system में आप लोट सकते हैं restore point के माद्यम से तो यहाँ पर अपना restore point बनाएंगे आप कोई भी नाम दे दीजिए उसके बाद यहाँ से create पर click कर दीजिए जैसे आप create पर click करेंगे तो छोटा सा pop up window open होगा यहाँ पर process चलेगी इस process को आपने देना है एक से दो मिनिट इसमें लग सकते हैं आपके system के उपर यह depend करता है जैसे process पूरा हो जाएगा यहाँ से आपका जो the restore point बाज created successfully लिखा हुआ जाएगा तो आपको close पर click कर देना है और यहाँ से आपको अपना system restore करने के लिए system restore पर click कर देना है से जैसे आप restore पर click करेंगे तो आपके सामने इस्तरह का endortepeats देखने को मिलेगा जहां पर आपको next पर click कर देना है जैसी next पर click करेंगे तो आपके सामने जो अपने restore point बनाया था वह select कर लिए और यहां से आपको next कर देना है जैसे next करेंगे तो आपके सामने इस तरह का एंटरपेस देखने को मिलेगा आपका जो system restore point है बोड़ ctri में बना हुआ है यहां पर देख लीजिए और यहां से जैसे आप finish करेंगे तो आपका जो system है बे रिस्टोर हो जाएगा तो कुछ इस तरह से आप अपने system को restore कर सकते हैं लेकिन दोस्तों बिल्कुल confuse मत होईएगा restore और reset अलग-अलग होते हैं डिप्रेंस होता है यह system restore के बार में आपको बता जा रहा है यह system reset नहीं है